आप सभी का स्वागत है obtuse S पे। तो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से रिलेटेड कुछ जो है कट ऑफ्स की अपडेट रहेंगी और यहाँ पर याद रखिएगा कि अब अफिलिएटेड कॉलेज में भी आपके कोर्सेज़ के लिए जो है अलॉटमेंट स्टार्ट हो चुका है। इवन आपके इकोनॉमिक्स में जो आपके अफिलिएटेड कॉलेज है उसमें फॉर गर्ल्स कैटेगरी यानी गर्ल्स के लिए जो डेडिकेटेड कॉलेजेस हैं उसमें बहुत मिनिमम कट ऑफ गया है। जनरल कैटेगरी में भी 90 प्लस लोगों का अगर 90 प्लस मार्क्स है तो उस पर एडमिशन हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट अपडेट रहेगी बीएड और आपके एमएड कोर्स के लिए और आपके जो है और भी जो जितने मुझे कट ऑफ अभी पता चले उसके बारे में तो हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। अगर फर्स्ट टाइम आप चैनल पर विजिट करें तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम यहाँ पर आपके एम एड कोर्सेज़ की बात करें कि एम एड में आपके कितना कट ऑफ गया है फॉर जनरल कैटेगरी, क्योंकि आपको पता है कि सिर्फ जो है फैकल्टी ऑफ एजुकेशन में एम एड प्रोग्राम का जो है कोर्स रन करता है, तो हम यहाँ पर जो है लिख देते हैं कि कितना आपका कट ऑफ है। तो एम एड प्रोग्राम के लिए अगर हम देखें तो जो आपका कट ऑफ रहा है फॉर जनरल कैटेगरी टू जो है फोर्टी पर एडमिशन हुआ है फॉर जनरल कैटेगरी। और ओबीसी के लिए अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है टू थर्टी सिक्स पे जो है एडमिशन हुआ है फॉर जनरल आपके ओबीसी कैटेगरी के लिए। और ईडब्ल्यूएस के लिए बात करें तो टू थर्टी वन पे एडमिशन हुआ है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में। अगर एसटी की बात करें तो टू हंड्रेड जो है आपके एट पे एडमिशन हुआ है फॉर एससी कैटेगरी। और एसटी कैटेगरी में टू फिफ्टी फाइव पे जो है आपके एडमिशन हुआ है इन एम एड प्रोग्राम, ठीक है। अब रही बात कि यहाँ पर पेड सीट की, तो पेड सीट सिर्फ बहुत कम ही होंगे क्योंकि आपको पता है कि एम एड प्रोग्राम सिर्फ फैकल्टी ऑफ एजुकेशन में चलता है और आपका जो टोटल सीट है उसका फिफ्टीन परसेंट ही आपका पेड सीट है। तो मिनिमम होगा, रिस्क मत लीजिएगा। हो सकता है कि यहाँ पर स्पॉट राउंड में यहाँ पर कोई भी सीट बचे, मुश्किल है क्योंकि इसका जो कट ऑफ है ये आपका सोलह सत्रह का है, जो डेट है सोलह सत्रह उस, उस दिन की है। तो यहाँ पर स्पॉट राउंड में एम एड में जो है सीट मिलना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा, ठीक है। अब बात करेंगे आपके बीएड प्रोग्राम्स की, तो बीएड प्रोग्राम्स में आपके डिफरेंट, जैसे आपका BEd language, BEd science, BEd जो है मैथ्स, आपके सोशल साइंस में सबसे जो हायर कट ऑफ रहा है वो आपके मैथमेटिक्स का रहा है, ठीक है। आपके मैथमेटिक्स का सबसे ज़्यादा रहा है, ठीक है। अगर हम मैथमेटिक्स की बात करें तो वहाँ पर टू सेवेंटी प्लस जो है जनरल कैटेगरी के लिए रहा है और ओबीसी के लिए आपका जो है यहाँ पर टू सिक्सटी फाइव के आसपास ओबीसी के लिए रहा है और ईडब्ल्यूएस का जो है टू सिक्सटी जो है आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए रहा है और एससी कैटेगरी के लिए टू फोर्टी सिक्स जो है आपका टू फोर्टी सिक्स जो है कट ऑफ रहा है।
तो अगर हम यहाँ पर सोशल की बात करें तो सोशल में आप देख सकोगे कि यहाँ पर जो कट ऑफ है वो 110 प्लस गया है आपके जनरल कैटेगरी के लिए, बीएड सोशल के लिए। 181 आपके जो है ईडब्ल्यूएस के लिए गया है, आपके ईडब्ल्यूएस प्रोग्राम के लिए गया है बीएड सोशल साइंस के लिए। और 206 जो है कट ऑफ आपके ओबीसी कैटेगरी के लिए गया है और 177 जो कट ऑफ है वो फॉर एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी के लिए अगर हम देखें तो 151 पे जो है यहाँ पर एडमिशन हुआ है, ठीक है, 151 पे आपका एडमिशन हुआ है। और ऐसे ही आपका जो है बीएड लैंग्वेज का भी है, बीएड लैंग्वेज में भी ज़्यादा आपका हाई कट ऑफ नहीं गया है। अगर हम बीएड लैंग्वेज की बात करें तो बीएड लैंग्वेज में आपको पता चलेगा यहाँ पर कि 241 पे टू फोर्टी वन प्लस गया है और जो है ईडब्ल्यूएस के लिए 235 जो है प्लस आपका कट ऑफ गया है और 224 जो है कट ऑफ आपके ओबीसी के लिए रहा है, ओबीसी के लिए रहा है यहाँ पर, सॉरी ये ईडब्ल्यूएस के लिए है और ये ओबीसी के लिए है और यहाँ पर याद रखिएगा ये जनरल कैटेगरी के लिए है। और 203 एसटी कैटेगरी, एससी कैटेगरी और 201 जो है आपके एसटी कैटेगरी के लिए रहा है। तो ये अभी आपका जो है फॉर लैंग्वेज के लिए है। अब और डिफरेंट प्रोग्राम्स की बात करेंगे कि यहाँ पर जैसे अगर हम इकोनॉमिक्स की बात करें तो इकोनॉमिक्स में आप देख सकोगे कि जो आपका मेन कैंपस के लिए रहा है वो 200 प्लस पे जो मेन कैंपस में एडमिशन हुआ है। इसके नीचे थोड़ा आएंगे तो यहाँ पर 250 प्लस वाले तो मेन कैंपस में है, उसके 250 और 200 के बीच में ओबीसी कैटेगरी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी वाले जो है वो मेन कैंपस उनको मिला है। और भी अगर उसके नीचे भी आएंगे 200 से नीचे वाले में भी कुछ लोगों को मेन कैंपस अलॉट हुआ है आपके डिफरेंट कैटेगरी, जैसे आपका पीएच कैटेगरी है या फिर बीएचयू कोटा लग के ओबीसी, बीएचयू जनरल कैटेगरी के लिए हुआ है, ठीक है। पर अगर हम अफिलिएटेड की बात करें तो यहाँ पर अफिलिएटेड में उससे भी मिनिमम कट ऑफ गया है नाइन्टी, नाइन्टी नंबर पे जो है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपके बीएचयू में आपके यहाँ पर एडमिशन हुआ है, ठीक है, आ, वो भी आपके अफिलिएटेड कॉलेज में। तो यहाँ पर जो मिनिमम मार्क्स वाले हैं वो भी, भी होप मत छोड़ेंगे अगर रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी कर रखा है तो स्पॉट काउंसलिंग में ज़रूर से पार्टिसिपेट करें, क्योंकि अभी भी लगातार आपको जो है यहाँ पर सीट की वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। पेड सीट अभी भी मेन कैंपस में कुछ प्रोग्राम्स में रह गए हैं, जैसे आपके अभी इकोनॉमिक्स में फिल हो चुका है, आपके यहाँ पर सोशोलॉजी में बचा हुआ है, पॉलिटिकल में भी अभी कुछ कुछ प्रोग्राम्स के लिए बचा हुआ है, ठीक है। तो अभी भी जो मास्टर्स के, मास्टर्स ऑफ आर्ट्स के कुछ प्रोग्राम्स है उसकी जो अफिलिएटेड की सीट अभी भी वैकेंट ही है, है ना, और बहुत ज़्यादा फिल्ड अभी नहीं हुई है क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी पे कर चुके हैं और कुछ अभी भी इसलिए नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी वो कहीं पर एडमिशन ले चुके हैं। तो अभी भी फीट जो है सीट आपको वैकेंट देखने के लिए मिलेगी।
और लगातार जो है अगर कोई भी अपडेट आती है तो हम यही चैनल पे ही देंगे। और रही बात जिसको वेटिंग लिस्ट शो कर रहा है, प्लीज़ एक बार आप लोग आ, क्या करिएगा कि स्पॉट काउंसलिंग में ज़रूर से पार्टिसिपेट करिएगा वेटिंग लिस्ट वाले स्टूडेंट। अदरवाइज़ आपका वेटिंग लिस्ट दस दिन तक लग, लगातार दिखाएगा और आप वेट ही करते रह जाओगे और आपका एडमिशन नहीं होगा। तो आप लोग ये अपॉर्चुनिटी ग्रैब करिए, स्पॉट काउंसलिंग में ज़रूर से वेटिंग लिस्ट वाले पार्टिसिपेट कर लें, अदरवाइज़ आपको फिर से ये अपॉर्चुनिटी नहीं मिलने वाली है। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो है अपडेट रही, कोई भी और अपडेट मिलती है हम चैनल के माध्यम से ही आपको देते रहेंगे। जुड़े रहिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलेगा। धन्यवाद।